My gadget experience में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। ओबेज ब्रांड के ढेर सारे स्पीकर सिस्टम यूज और रिव्यू किए हैं। इनके स्पीकर सिस्टम अच्छी साउंड क्वालिटी, बिल्ट क्वालिटी और क्लासिक वुडन लुक के लिए जाना जाता है। ओबेज टाइम टाइम पर नए प्रोडक्ट लॉन्च करते रहते हैं। कुछ दिन पहले ही obage ht-244 और obage dt-31 भी लॉन्च किए हैं। रिव्यू के लिए दोनों स्पीकर सिस्टम को खरीद लिए हैं। इस वीडियो में सिर्फ 4.1 channel home theatre system Obage ht-244 का Unboxing, रिव्यू और साउंड टेस्ट करेंगे, जो कि पिछले साल के मॉडल ht-144 का upgraded वर्जन है। ht-144 का रिव्यू पहले ही इस चैनल में कर दिए हैं। उस रिव्यू वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोस्तों, इस obage ht-244 को रिव्यू करने से पहले पिछले 25 दिन से यूज कर रहा हूं। obage ht-244 इस तरह के बड़े बॉक्स में आया था। इसे मैंने अमेजन से सभी डिस्काउंट सहित 8100 रुपए में खरीदा है। बॉक्स बहुत भारी है। बॉक्स के अंदर एक सब वूफर यूनिट, 4 सैटेलाइट स्पीकर्स हैं। इनकी पैकिंग बहुत अच्छी है। साथ में बहुत सारे एक्सेसरीज हैं, जिनमें ओबेज का अपना remote controller, 2 RCA to 2 RCA cable, FM radio antenna cable, aux to 2 RCA cable, cable information और यूजर मैनुअल है। फिजिकली देखें तो इस 4.1 चैनल home theatre system का मेन यूनिट यह वूफर यूनिट है। पूरी बॉडी 12 mm MDF board की बनी है। दिखने में पूरा वुडन लुक है। उठाने में इसका वजन बहुत है, करीब 15 किलोग्राम। फ्रंट में 6.5 इंच का वूफर ड्राइवर और बेस रिफ्लेक्स पोर्ट सामने ही है। इस बार ओबेज ने ब्रांडिंग को चेंज किए हैं। ओबेज का पेटेंटेड कंट्रोल मॉड्यूल सामने ही है, जिसमें LED display, सभी control button, IR receiver, card slot और USB slot है। इस बार ओबेज ने इस कंट्रोल मॉड्यूल से ऑक्स पोर्ट हटा दिए हैं, जो कि अच्छा किए हैं, क्योंकि ओबेज के ही इसके पहले के स्पीकर के ऑक्स पोर्ट सही से काम नहीं करते थे। इसके लिए ओबेज के कस्टमर केयर वालों ने कई बहाने बनाए। अब इससे छुटकारा मिल गया। पीछे कनेक्टिविटी पोर्ट्स हैं, जिनमें राइट और लेफ्ट साइड के दो दो स्पीकर्स के लिए पोर्ट्स हैं। एक्सटर्नल डिवाइस से कनेक्ट करने के लिए 2 RCA port, FM antenna और ऑप्टिकल पोर्ट है। ट्रेबल कंट्रोल, बेस कंट्रोल और वॉल्यूम कंट्रोल नॉब पीछे मिल जाएंगे। इसमें 6 फीट का पावर केबल है। इसके साथ 4 सैटेलाइट स्पीकर हैं। यह भी पतली MDF board की बनी है। सभी सैटेलाइट स्पीकर में 4 इंच का मिड रेंज ड्राइवर और 2.5 इंच का ट्विटर लगा है। सभी सैटेलाइट स्पीकर में दिए केबल की लंबाई 7.5 फीट की है और इन केबल के छोर ओपन केबल है। इन्हें एक्सटेंड भी किया जा सकता है। इस प्रकार इसकी डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है, जो कि बिल्कुल obage ht-144 जैसा है। बस 2 सैटेलाइट स्पीकर एक्स्ट्रा दे दिए हैं। obage ht-244 का टोटल पावर आउटपुट 130 वाट RMS है, जिसमें से 70 वाट वूफर से है और 15-15 वाट प्रत्येक सैटेलाइट स्पीकर से है। इसमें 4 सैटेलाइट स्पीकर होते हुए भी यह एक स्टीरियो चैनल स्पीकर है। 2 स्पीकर राइट चैनल और 2 speaker left channel audio signal को कैरी करता है, इसलिए इनके स्पीकर को पेयर्स में लेफ्ट या राइट में रख सकते हैं या एक लेफ्ट और एक राइट स्पीकर को वॉल माउंट भी कर सकते हैं। वायरलेस कनेक्टिविटी के लिए इसमें ब्लूटूथ 5.0 है। अब कनेक्टिविटी पूरी हो चुकी है, इसकी साउंड टेस्टिंग करते हैं और अलग अलग ऑडियो प्ले करते हैं।
करना क्या है?
मल्टीवर्स के बारे में कितना जानती हो?
ऑडियो सैंपल सुनकर इसकी साउंड क्वालिटी का अंदाजा हुआ होगा, साउंड जाना पहचाना लगा होगा। इस 4.1 चैनल home theatre system का साउंड obage ht-144 के जैसा है। ऑडियो के तीनों कंटेंट बेस, वोकल्स और ट्रेबल्स के लिए डेडिकेटेड ड्राइवर्स दिए हैं और साउंड सिग्नेचर को फ्लैट बताया गया है। सैंपल साउंड जो रिकॉर्ड करके प्ले किए हैं उनसे उतनी अच्छी साउंड न सुनाई दिया हो, लेकिन एक्चुअल साउंड जो मैंने सुना है और ओबेज जिस तरह के साउंड के लिए जाना जाता है उस हिसाब से इससे एक्सीलेंट साउंड प्रोड्यूस होता है। इसका साउंड बैलेंस्ड है, ऑडियो के तीनों कंटेंट बराबर सुनाई देता है। यही ऑडियो का फ्लैट सिग्नेचर है। बेस, वोकल्स, ट्रेबल्स कोई भी डोमिनेट नहीं करती है, इसलिए सभी सही इंटेंसिटी के साथ सुनाई देता है और एक दूसरे को डिस्टर्ब भी नहीं करती। इसका बेस इंप्रेसिव है जो डीप भी है और डिसेंट भी है। बूस्टेड बेस नहीं है, नेचुरल बेस सुनाई देता है। वोकल्स एकदम क्लियर है। इस फ्रिक्वेंसी रेंज के ऑडियो जैसे डायलॉग, इंस्ट्रूमेंट्स, साउंड बहुत क्लियर सुनाई देता है। ट्रेबल्स वाली साउंड स्पेशली पसंद आएगा। मैंने कई songs, movies, OTT content play किए हैं जिनके ऑडियो के बेस और वोकल्स तो अच्छा है ही, हाई फ्रिक्वेंसी वाली ट्रेबल्स अच्छी डिटेल्स के साथ सुनाई देता है।
गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो।
थोड़ी थोड़ी कत्थई सी उसकी आंखें।
कैसे हो पीटर? कैसा लगा मेरा नया लुक?
ऑडियो के कई ऐसे साउंड कंटेंट सुने हैं जो कि कई दूसरे स्पीकर में नोटिस नहीं कर पाते। छोटी से छोटी आवाज़ को प्रोड्यूस करता है, वो भी सही इंटेंसिटी के साथ। इसके साउंड को बैलेंस्ड के साथ साथ मेलोडियस कह सकते हैं। यह एक स्टीरियो स्पीकर सिस्टम है, इसलिए दो दो सैटेलाइट स्पीकर लेफ्ट और राइट चैनल वाले स्पीकर हैं। ऑडियो का चैनल सेपरेशन क्लियरली सुन पाएंगे। इस स्पीकर सिस्टम में सारे ड्राइवर के बीच पावर डिस्ट्रीब्यूशन अच्छे से हो जाता है, इसलिए वूफर यूनिट को ज़्यादा पावर मिलता है और चारों सैटेलाइट स्पीकर को एक समान पावर मिलता है, इसलिए सभी स्पीकर से बराबर साउंड सुनाई देता है और लाउडनेस भी अच्छी मिलती है। साउंड बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन पर्याप्त लाउड है। टोटल 130 वाट RMS output के हिसाब से लाउडनेस ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसका लाउडनेस मीडियम साइज के रूम के लिए पर्याप्त है। वैसे ओबेज क्लेम भी करती है कि यह स्पीकर सिस्टम लाउड लिसनर के लिए नहीं है। मेलोडियस साउंड लो या मीडियम वॉल्यूम में बढ़िया मिलता है। फुल वॉल्यूम में साउंड अच्छी ही मिलती है, बस बेस में थोड़ा फर्क पड़ता है, बेस में डिस्टॉर्शन स्टार्ट हो जाता है, इसलिए वॉल्यूम को फुल से थोड़ा कम रखें। इस स्पीकर सिस्टम के ऑडियो को कंट्रोल कर सकते हैं। साउंड के ट्रेबल और बेस कंट्रोल के लिए डेडिकेटेड रेगुलेटर दिए हैं और अलग अलग साउंड मोड भी मिल जाएंगे। कनेक्टिविटी के लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं जिनसे कनेक्शन हैसल फ्री है। ब्लूटूथ 5.0 से वायरलेस कनेक्शन आसान है। थोड़ा ऑडियो डिले तो होता ही है जो कि नॉर्मल है। रिमोट कंट्रोलर वैसा ही क्वालिटी का है, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। इस प्रकार obage ht-244 एक बढ़िया 4.1 home theatre system है जिसकी build quality, sound quality, connectivity impressive है। अब इस home theatre system के बारे में कुछ जरूरी जानकारी शेयर करना चाहूँगा जिन्हें खरीदने से पहले जानना जरूरी है, जिसमें कुछ कॉन्स या कमी भी है। इस स्पीकर सिस्टम की साउंड क्वालिटी अच्छी है और पर्याप्त लाउड है, जो कि 250 स्क्वायर फीट तक साइज के रूम के लिए पर्याप्त है। इसमें कनेक्टिविटी के कई ऑप्शन हैं, ज़्यादा डिटेल्स के साथ बेस्ट साउंड ऑप्टिकल पोर्ट से मिलता है और इसके लिए टीवी के सेटिंग में PCM audio को सेलेक्ट करना होता है। टीवी से ऑप्टिकल केबल द्वारा कनेक्ट करके यूज़ करें तब स्पीकर से कभी कभी अचानक तेज नॉइस सुनाई देता है जो डिस्टर्बिंग और काफ़ी इरिटेटिंग लगता है। यह PCM decoding के दौरान हो सकता है। इसे कंपनी जरूर रिजॉल्व करें। इस बार इस स्पीकर सिस्टम में ऑक्स पोर्ट हटाकर अच्छा किए हैं। ओबेज के पुराने स्पीकर सिस्टम में यह ऑक्स पोर्ट ठीक से काम नहीं करता था। ओबेज स्पीकर के पुराने रिव्यू वीडियो में ऑक्स पोर्ट से आने वाली दिक्कतों के बारे में बताया भी था। इसके सैटेलाइट स्पीकर के केबल 7.5 फीट लंबे हैं। रूम फीलिंग साउंड और ज़्यादा स्टीरियो इफेक्ट महसूस करने के लिए इनके सैटेलाइट स्पीकर को दूर दूर फैलाकर रख सकते हैं। सैटेलाइट स्पीकर के केबल का एक छोर ओपन वायर है। आप चाहें तो एक्स्ट्रा केबल जोड़कर एक्सटेंड कर सकते हैं। रिमोट कंट्रोलर द्वारा ज़्यादा दूर से कंट्रोल न कर पाना, ऑन ऑफ करने पर ढप की आवाज़, ये बेसिक प्रॉब्लम ओबेज के इस स्पीकर में भी है। इसे कंपनी जरूर ध्यान दे और रिजॉल्व जरूर करें। ओबेज ब्रांड इस बार obage ht-244 में 1 साल की वारंटी दी है। अपने पहले के स्पीकर सिस्टम में सिर्फ 6 महीने की वारंटी देता था। इस बार ओबेज अपने प्रोडक्ट पर भरोसा जताया है। Overall Obage ht-244 4.1 home theatre system 8500 रुपये में एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। यह हर तरह के ऑडियो कंटेंट के लिए अच्छा स्पीकर सिस्टम है। यह स्पीकर सिस्टम उनके लिए परफेक्ट है जो फ्लैट, बैलेंस्ड और मेलोडियस साउंड पसंद करते हैं। obage ht-244 पिछले साल के मॉडल obage ht-144 का अपग्रेडेड वर्जन है, इसलिए दोनों का कंपैरिजन करें तो दोनों एक जैसे स्पेसिफिकेशंस के साथ आते हैं। बिल्ड क्वालिटी, साउंड क्वालिटी एक जैसे हैं। बस obage ht-244 में दो एक्स्ट्रा सैटेलाइट स्पीकर के साथ इसका टोटल पावर आउटपुट 130 वाट RMS हो जाता है। इन एक्स्ट्रा सैटेलाइट स्पीकर्स को दूर माउंट करके ज़्यादा रूम फीलिंग साउंड सुन सकते हैं। वोकल्स और ट्रेबल्स भी ज़्यादा ऑडिबल होता है। दोनों के प्राइस में करीब 1500 से 2000 रुपए का डिफरेंस है। अगर बजट कम है तब obage ht-144 भी अच्छा ऑप्शन है। दोनों का Purchase link डिस्क्रिप्शन में है, वहां से खरीद सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।